तो कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे फ्रेंड्स। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R S technical Guru में। फ्रेंड्स आज की वीडियो का टॉपिक फ्रेंड्स आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आप अपने बिज़नेस को कैसे रजिस्टर कर सकते हैं उद्योग मंत्रालय में, MSME में, जो सूक्ष्म एवं लघु उद्योग मंत्रालय है उसमें आप अपने बिज़नेस को कैसे रजिस्टर कर सकते हैं और रजिस्टर करने से आपको क्या-क्या लाभ होंगे सब कुछ हम आपको बता देते हैं फ्रेंड्स। रजिस्टर करने से फ्रेंड्स क्या होगा, आपका बिजनेस अगर आप अपना रजिस्टर कर देते हैं तो सबसे पहली बात तो ये है कि आप कानून के दायरे में कभी भी फंसेंगे नहीं, कोई भी कभी भी आपको ऑब्जेक्ट नहीं कर सकता है, ठीक है। इसके बाद में अगर आपको गवर्नमेंट से लोन लेना है बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए तो आपको गवर्नमेंट बहुत ही आसानी से लोन देते थी अगर आप अपना बिजनेस को रजिस्टर करके रखा हुआ है। इसके बाद में आप अपने बिजनेस को बड़ा करना चाहते हैं, अपने बिजनेस की फर्म बनाना चाहते हैं तो भी आपके बिजनेस का रजिस्टर होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले तो हम बता देते हैं कि आपको अपना बिजनेस कैसे रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के लिए हम एक वेबसाइट पर आ जाते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ पर रजिस्टर करने के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको अपना आधार कार्ड ले लेना है और आपको अपना बैंक अकाउंट ले लेना है। अगर आपका करेंट अकाउंट है तो ठीक है, अदरवाइज अपना सेविंग अकाउंट भी लगा सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो हम एक वेबसाइट ओपन कर लेते हैं। ये देखिए वेबसाइट हमारे सामने प्रकट हो चुकी है, भारत सरकार सूक्ष्म लघु उद्योग मंत्रालय, ठीक है। यहाँ पर आप अपना बिजनेस रजिस्टर कर सकते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्ज आपसे यहाँ पर नहीं लगता है फ्रेंड्स। इसके ढेर सारे आपको लाभ देखने को मिलेंगे आगे चल के, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाते हैं नीचे, यहाँ देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर दे देना है। आधार नंबर डाल दीजिएगा, मैं अपना आधार नंबर डाल देता हूँ। नेम ऑफ एंटर, यहाँ पर आपको अपना नाम दे देना है, ठीक है। अगर आप फ्रेंड्स एक सी एस सी वी एल ई हैं तो आप अपने खुद का सी एस सी सेंटर को रजिस्टर कर सकते हैं, और अगर आप एक आम नागरिक हैं तो आप अपना सी एस सी सेंटर पर जाकर के रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, अपने बिजनेस को रजिस्टर कर सकते हैं। बिजनेस कोई भी व्यक्ति रजिस्टर कर सकता है, चाहे वो ठेली वाला हो या आप कोई खाद्य से रिलेटेड कोई सामग्री बेचते हैं तो भी आपको अपना रजिस्टर करवाना बेटर ही है फ्रेंड्स। इसको आपको जरूर सही रजिस्टर करवा लेना चाहिए। यहाँ आपको अपना नाम दे देना है, ठीक है, और वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपके आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए। अगर आपके आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो ओटीपी नहीं आएगा फ्रेंड्स, और इस वजह से आप रजिस्टर नहीं कर पाएंगे। तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे ही अपना आधार नंबर और मोबाइल नंबर डाल करके जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन पर एक ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। इसके बाद में आपको वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। वैलिडेट पर जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपके सामने पूरा फॉर्म ओपन हो जाएगा, जो भी आपका बिजनेस रजिस्टर करने के लिए है। यहाँ से अपनी कैटेगरी चूज कर लीजिएगा, जनरल, ओबीसी, एससी, जो भी आपकी कैटेगरी है, मेल फीमेल चूज कर देना है, जो भी आपका जेंडर है। नेम ऑफ एंटरप्राइज, यहाँ पर आपकी शॉप यानी कि बिजनेस आपका किस नाम से रन हो रहा है वो यहाँ पर लिख देना है। टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पर अगर आप एक ही यानी कि आप प्रोपराइटर अकेले हैं तो यहाँ पर प्रोपराइटरशिप लिख दीजिएगा, ठीक है।
अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस कर रहे हैं तो पार्टनरशिप चूज कर दीजिएगा, ठीक है। जो भी बेस्ट कैटेगरी है आपके बिजनेस की यहाँ से चूज कर लीजिएगा। पैन नंबर अपना डाल देना है। यहाँ पर लोकेशन ऑफ प्लांट, यहाँ पर शॉप या प्लांट आपका जिस जगह पर है वो एड्रेस यहाँ पर फुल दे देना है आपको और एड प्लांट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आप एक से अधिक प्लांट का भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डाल देना है प्लांट का। डेट, यहाँ पर डेट ऑफ कमेंसमेंट, जब आपने बिजनेस स्टार्ट किया था वो डेट यहाँ पर आपको डाल देना है, ठीक है। इसको आपको छोड़ देना है, ये नहीं लिखना है। आईएफएससी कोड डाल दीजिएगा अपनी बैंक का और अकाउंट नंबर यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको कैटेगरी चूज कर लेना है, मेजर एक्टिविटी यूनिट, आप क्या काम करते हैं, ठीक है। अगर आपका काम मैन्युफैक्चरिंग का है, अगर आप कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो आप मैन्युफैक्चरिंग सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आप सर्विस पर क्लिक सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप सेवा देते हैं, सर्विस प्रदान करते हैं कोई, तो सर्विस पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर बिजनेस की कैटेगरीज काफ़ी ओपन हो जाएंगी। जैसे ही आप सर्विस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बिजनेस की कैटेगरीज आ जाएंगी। अभी ये ओपन नहीं हो रहा है, बाद में ओपन हो जाएगा, तो आप यहाँ से अपने बिजनेस की कैटेगरी को चूज कर लीजिएगा। एड एक्टिविटी यहाँ से कर देना है आपको अपना बिजनेस डाल करके और एड एक्टिविटी पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर पर्सन्स एम्प्लॉयड पूछा गया है, कितने लोग आपके यहाँ पर काम कर रहे हैं, यहाँ पर आपको दे देना है दस पाँच जो भी लोग काम कर रहे हैं वो संख्या यहाँ पर लिख देनी है। इन्वेस्टमेंट लिख देना है, आपने कितना इन्वेस्टमेंट किया था। District industries, district industry centre, आपका डीआईसी का जो भी डिस्ट्रिक्ट में होता है एक डीआईसी ऑफिस फ्रेंड्स, तो यहाँ आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे फ्रेंड्स तो आपके सामने आपका रजिस्ट्रेशन आ जाएगा, जो आपका सर्टिफिकेट आएगा, बिजनेस का सर्टिफिकेट आ जाएगा, उसको आपको प्रिंट कर लेना है और सुरक्षित रख लेना है। उसको आप कहीं भी यूज कर सकते हैं, बैंक में या जहां भी मांगा जा रहा है। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और नॉलेजेबल लगा होगा। अगर वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा फ्रेंड्स, और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।